सद्गुरु नमस्कार, हुँ बस ए जानवा मांगतो हतो के श्राद करवानू शुम मात्व छे जीवननी अभी विक्ति माँ जे भौतिक जीवन छे, चालो हुँ तेने समझवा खातर अलग करो, जीवन छे अने भौतिक जीवन छे जीवन उर्जा, जे सामन्य रिते प्राण के प्राण तरीक उलखाये छे, तेनी पांच मुलभुत अभी विक्ति ओछे, दस चे पनते जटिल बनी जाशे, पांच मुलभुत अभी विक्ति ओछे, तेने अपने समान, प्राण, उधान, अपान अने व्यान कहिये छी, जेर जाहर कराये छे, चालो कहिए के कोई डॉक्टर निरिक्षण करीने एक व्यक्ति ने चोक्क शने मृत्त जाहर करे छे, के ते अवे मृत्ति उपामी छे, तेनी आगामी 21-24 मिनिट मा समान प्राण बाहर निकलवानू शरू करी दे छे, तेनो अर्थके समान प्राण शरीर मा तापमान जाडवानी जवाबदारी धरावे छे, सवती पहली वस्तु शरीर ठंडू पडवानू शरू थी जे छे, अड़ताल इस्ति 64 मिनिट वच्चे प्राण निकली जाए छे, तेना पछी 6 कल्लाक थी, 12 कल्लाक नी वच्चे उधान निकली जाए छे, ज्यासुदी उधान बहार ना आवे त्यासुदी एवी तांतरिक प्रक्रियाओ छे, जैनी मदथी आपने शरीर ने पुनर जिवित करी शक्ये छे, पण एक वार उधान बहार निकली जाए, पछी एक सुक्ष्म तक छे, पण ते एक अव वेवारू तक छे, तेसी वाई, एक वार उधा बहार निकली जाए, पछी शरीर ने पुनर जिवित करू लगबगा शक्या छे, पछी निवस्तु अपान छे, आठ ती अधार कल्लाक नी वच्चे क्या ते बहार निकली जाए छे, पछी व्यान जे प्राणनी प्रिजर्वर्टिव प्रक्रुती छे, ते बहार निकलवान चौत दिवसनी वच्चे अमुक प्रक्रियाओ शरीर मा थती हशे जे दर्शावे छे के तेमा जीवननों कोई तत्व छे जेमके वधता नख, वाल, चहरा ना वाल आ प्रकार्नी वस्तुवों जोई शकाये छे जो कई व्यक्ति आकस्मी क्रिति मृत्यू पामी होई अथवा विजाशब्दों मा कहिए तो जीवन गतिशिल हतु आने व्यक्ति मृत्यू पामी जरूरी नथी के संपुर्णरी ते कचड़ाई गयलू शरीर होई अकबन शरीर होई तो ते शरीर आ जीवनना स्पंदनों क्या अडतालिस्ती नेव दिवसुती चालू रह शे तो ते समय सुधी ए भी वस्तु ओछे जे तमे ते जीवन माठे करी शको छो it कई वस्तु ओछे जे तमे ते जीवन economies प्रेम करो छो ते पाचा आँछे तो तो ती बहार निकली गाए छे तमारे तेनी साथे कोई लेवा देवा नथी तमी तेने उलखी शक्ता नथी आनि जो ते पाचा आवे तो तम्हें बहाँबित धही जेशो तम्हें जेलकोने प्रेम करो छो ते पाचा हो छे तो ती बहाँचे प्रेम ने कारण के तमारों संबंध कांतो तेमना शरीर साथे आत्वा तेमना सभान मन अने लागणी साथे छे आ वस्तुव पाचल रहे गई छे, शरीर पाचल रहे गई गई छे, अने सभान बुद्धी अने समझदारी वालू मन पाचल रहे गई गई छे हवे मन ने द्रष्टिये, ते बस माहितीनों समुँँछे, जैनी पोतानी अमुक रुत्तियों छे स्वभाविक रुत्तियों, जे अमुक रिते अभिव्यक्ति शोधी रही छे, त्या समझदारी वालू मन नथी एक वार जो समझदार मन न होय, जो तमे आ मन मा सुखदतानू एक टिपू नाखो, जे मा कोई बुद्धी नथी, जे मा कोई समझदारी नथी, तो आ सुखदता लाखो गणी वधी जशे, जो तमे तेमा कडवाश नू एक टिपू नाखो, तो ते कडवाश लाखो गणी व वदू रमी ना शके, त्या सुधी ते रमवा मागे छे, कारण के तेनी पासे, तेनी पासे जरूरी समझण नती के ठीक छे हवे जवानों समय छे, ते बीजरीते आएक चरम स्थिती छे, जहां ते बदू आ बालक करता घणू वधारे मातरा माँ छे, जहां समझदारी वालू मन संप्रुण पणे गेरा जर छे, ते थी हवे तमे तेमा गमेते गुणवत्ता मुख्षो, ते लाखो गणी वधी जशे, आने जितो स्वर्ग के नर्क तरीके उडखवा माँ आवे छे, जो तमे अस्तित्वनी सुखद स्थिती माँ जाओ छो, तो आ स्वर्ग कैवा माँ जो तमे अस्तित्वनी अप्री अस्तिती माँ जाओ छो, तो तेने नर्क कैवा माँ आवे छे, आ कोई भागोलिक स्थानों न थी, आ बधी अनुभवाती वास्तविक्ताओ छे, जमा थी, एक शरीर विनानों जीव पसार्थी रहो छे, तो लोकों शू करवानों प्रयास कर ते केटलू सारी रिते के केटलू हस्यस्पद रिते करवा मावे छे, ते एक अलग बाबत छे, और तेनू एक आखो विग्णान छे, जे दर्शावे छे, विवित पगलावो पर शू करवो, तमारे जे प्रतम वस्तुनी नौंद लेवी जू ये ते छे, परम परागत रित मने खबर न थी हजी मुंबई मां थाये छे के केम के बदू जतू रहे उ, परन्तु जो कोई मुरूत्यू पामे तो, त्यां जे लोकों हशे, तेओ प्रतम वस्तुवी करशे के तेओ मुरूत शरीर ना मोठा अंगूठा ने एक साथे बांधी देशे, शू तमे हजी पन त हतो प्रवेश अटकावी शकाए, करण के ते जीव एवी जागरुकता साथे जीवियो न थी, के हुँ आ न थी, ते जीव हमेशा मानतो हतो के हुँ आ छू, ते बहार आवे होवा छता, शरीर मा रहेला कोई पन चिद्रों माथी पाछा प्रवेश्वानों प्रयास करेचे, खास करीने मुलाधार द्वारा, करण के जीवन त्यां थी जूत्पन न थाये छे, अने जेम जेम शरीर ठंडू पडवानू शरू थाये छे, ते एक मातर प्रदेश छे, जा छिल्ला बंदू सुधी हुँ फरेशे, हुँफ नू छेल्लू बिंदू हमेशा मुलाधार होई तो ते पाचाववानू प्रयत्न करे छे, आने टालवा माटे पहली वस्तु एछेगे अंगुठावने बांदो, जेती करीने, तेओ प्रयास न थाये केम के आप बहार निकलवानू तबक कावार थाही रहुँ छे, परम परागत रिते आपने हमेशा कहिये छीए, के जो को प्रिय व्यक्ति मरी गई होए, तमी जानों छे ते म्रूत छे पन तमारूमन युक्तियों रमवारू शरू करे छे, के कदाच ते हमनाच बेठा थे याशे, के कदाच कोई चमतकार थाशे, कदाच भगवान हमना आउस्याने कईक अदभूत कर छे, आहु क्यारे कोईनी पाचु जही शके छे, जो तमारे आनाटक बन करू होए, तो सोथी पहला शरीर ने अगनीदा अपिदो, दोड कल्लक मा, परन्तु ते दिवसों मा, केम के तमें जानों छो गामडाव मा अमुक वारेम थातू के कोई डॉक्टर तमने खातरी पुर्वक न कही शके ते मृत् आड़ी, ते व्यक्ति बेठी थाही गई, केम के ते अजी गई न थी, तेथी थेवोए, तैने चारकल लक्सोदी लंब्यावियो, जेथी आवी भुलो न थाए, परन्तु बने तेटली जड़ब थी शरीर ने दूर करू जोई है, जो कृषी प्रधान समूद आयो होई, त त्यमने तेमने डाटवानुँ शरू करिऊ, केम के तेव इच्छे छे, जो पूर्वजो आने तेमनुँ शरीर, ते माटी मा पाछू जाए, जे माथी तेमने खादू हतु, तमारे समझो जोही है, के आपने निर्भहाग खेतीमा हता, आपने ते जमीन मा भुलो जोई, ते खरीदेने खाऊचो तमें जानता नथी के ते क्या थी आवे छे ते थी हवे दफन करू ए सारी बाबत नथी ते हमेशा एक चोकस प्रक्रिया हाती अने ते शक्के तेटली जड़ब्ती थाए ते जो आमाटे हमेशा मीठू अने हलदर नाख्वामा आवतू हतू जिती ते पाड़े छे अने बधा प्रकार्नी वस्तुव करे छे पण जेक्षने अंगनी संस्कार थशे लोको घरे पाचा आओ शे अने बधू शान्त थोड़ा समय माटे कोई रड़तू न थी केमके अचानक सत्य स्विकाराई गयो छे ते पुरू थे गयो छे रमत पूरी थे गयो आ फक्त तमारा माटेज न थी आ ते शरीर वगर्ना जीव माटे पण छे जे हमनाज बहार निकली गयो छे क्यमके ते पण एवा ब्रह्मा छे के ते पाचो आविशके छे अने ते अटकी जाए छे अने ते सारी बाबत छे अने तमे तेने प्रभावित करो ते जोवा माटे घणी वधी विदियो छे के तमे कोई करिते ते समझनवगर्ना मनमा मदुर्तानू एक टिपू मुखी शको जेती करीने मदुर्ता अने घणी वधी जाए अने तेओ आराम्ती जीवे अथवा एक चोक्कस स्वयम प्रेरित स्वर्गमा जीवशे विदियो पाचलनो इरादो तेज छे जोती चोक्कस त्रिते करवा मावेतो